वेलकम टू मैं चैनल मैं आज आपके साथ गुरु घर का परशाथ आटे का हलवा शेयर करना चाहती हूँ मुझे उमीद है कि आपको पसंद आएगा इसके लिए बहुत सिंपल से इंग्रीडियंट्स होते हैं एक कटोरी आटा एक कटोरी चीनी और एक कटोरी ही गी और दो कटोरी पानी इसके लिए ज्यादा कुछ भी डालने के जरूरत नहीं होती बस परमात्मा का नाम लेके इसको शुरू करना है और हर वकत बनाते वकत आपको परमात्मा का ध्यान करते हुए पाठ करते हुए ये परशाद को बनाना है जिससे अम्रत अपने आप परशाद में गुल जाता है अब मैं आपको बताती हूं कि इसको कैसे बनाना है यह जो दो कटोरी पानी हमने डाला था उसमें चीनी डालके हम इसको बॉइल करें चीनी गुलने तक इसको फिलाना है और फिर इसको निकाल देना है अब इसमें एक कटोरी घी जो हमने नाप के बताया था अब इसमें हमें कटोरी आटा डालेंगे और इसको धीमी धीमी आज पे इसको बूलेंगे तक हमने धीमी आज पे सारा ये भूना है और जब भून जाएगा और घी बहार निकलना शुरूँ हो जाएगा फिर आपने इसमें पानी डाई पानी मिला दिया है और इसको दिनी दिनी आंज पे हमने भूनना है सारा गी बहरा देगा जब ये बन जाएगा अब इसको दीरे दीरे ही लाते रहना है अब ये गी छोड़ना शुरू हो गया है अब दीरी दीरी हमने जब तक ये पूरा गी बाहर में आजाता हम भूनते रहेंगे और फिर इसको आपको दिखाते होना है कि कैसा बना है